Hello friends, welcome to Gargi classes. आज डेट है 24th of August 2020 और Indian Express के चार Editorial अपन डिस्कस करने वाले हैं और वो चार Editorial कैसे हैं वो एक बार देख लेते हैं। सबसे पहले अपन डिस्कस करेंगे the builder of common ground. ये जीएसटी इम्प्लीमेंटेशन और जीएसटी से रिलेटेड है, क्योंकि जो डेट है इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि अरुण जेटली जी का देहांत लास्ट ईयर इसी टाइम पे हुआ था, तो उससे रिलेटेड आर्टिकल है, बहुत इंपॉर्टेंट है और लिखा गया भी करंट फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा, जो कि निर्मला सीतारमन जी है, उनके द्वारा लिखा हुआ है। तो पूरी डिटेल जानने की कोशिश करेंगे। साथ में कोविड नाइन्टीन की वजह से जो एल्डर सिटीजन्स हैं उनको क्या-क्या हार्डशिप्स का सामना करना पड़ा है, उनकी कैसे डिग्निफाइड लाइफ को कहीं ना कहीं चैलेंजेस का सामना करना पड़ा है, वो देखेंगे। तीसरा है हेल्थ केयर सिस्टम में IT sector का कितना इम्पोर्टेंट रोल रह सकता है, टेक्नोलॉजी का और टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन बेस्ड कुछ भी नया अगर डिसरप्शन आए हेल्थ केयर सिस्टम में तो वो कितना हेल्पफुल हो सकता है, वो जानने की कोशिश करेंगे। एंड फोर्थ वन, जो पाकिस्तान और चाइना के बीच में जो अलायंस इंक्रीज़ होता जा रहा है, उसका पास्ट से लेके अब तक का इंडिया का क्या बिहेवियर रहा है, क्या एटीट्यूड रहा है, उस चीज़ को जानने की कोशिश करेंगे और अभी क्या चल रहा है इनके रिलेशनशिप में वो जानने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना Discussion. फर्स्ट आर्टिकल है the builder of common ground. ये आर्टिकल लिखा है current finance minister Nirmala Sitharaman ji ने, एक तरीके से ट्रिब्यूट है former finance minister Arun Jaitley ji के लिए। तो जीएसटी जो आज गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स है वो एक तरीके से लाया गया था अरुण जेटली जी के द्वारा ही, और इसको एक तरीके से मिडनाइट ऑफ फर्स्ट जुलाई 2017 को अप्लाई कर दिया गया था, जो कि इंडियन इकोनॉमी में पिछले दशकों से वेटेड एक टास्क था, पिछले दशक से पूरा वेटेड टास्क था, जिसमें वन मार्केट का एक सपना पूरा हुआ। साथ में जो इंटर स्टेट्स जो ट्रेड होता था उसमें जो बैरियर्स था उनको हटाने का काम हुआ, मल्टीपल टैक्सेस जो देने पड़ते थे कस्टमर को, कंज्यूमर्स को, वो हट गए और साथ में बहुत सारे टैक्सेस को एक साथ सबज्यूम कर दिया गया। और जो डबल टैक्सेशन की प्रॉब्लम थी और कैस्केडिंग इफेक्ट का जो इशू चलता रहता था कि एक टैक्स यहाँ पे दे दिया, फॉर एग्जांपल एक ज़मीन, एक चीज़ बन रही है, एक पेन बन रहा है पाँच रुपये का, उस पर टैक्स लग गया एक, एक जगह पे, फिर उसके बाद में कुछ दिनों बाद कुछ थोड़ा आगे जब सप्लाई चेन में आगे बढ़ेगा तो एक रुपया और टैक्स लग गया। तो ऐसे करते वो जो चीज़ एक रुपया टैक्स लगना चाहिए था उस पर एक एक करके धीरे धीरे करते वो पेन दस रुपये में बिक रहा है छः रुपये या सात रुपये की बजाय। तो ये कैस्केडिंग इफेक्ट भी कहीं ना कहीं ख़त्म करने के लिए ये जीएसटी ने अपने आप में इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है और ये इंट्रोड्यूस किया गया था इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए। ठीक है, तो आज अपन जीएसटी का क्या इम्प्लीमेंटेशन का क्या लेवल है उसको अगर रिकाउंट करें तो ये अपने आप में अरुण जेटली जी के लिए एक बेस्ट ट्रिब्यूट होगा। तो अपन यहाँ पे एनालिसिस करेंगे जीएसटी का, ठीक है। तो जीएसटी से पहले जितने भी टैक्सेस थे उनको ख़त्म करने के लिए, सबज्यूम करने के लिए एक एम्पावर्ड कमेटी को स्टैब्लिश किया गया था, जिसमें स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर्स को भी साथ में लिया गया था। जैसे कि आपको पता होगा कि जीएसटी काउंसिल जो है वो एक कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का बेस्ट एग्जाम्पल है, जहां पर स्टेट्स ने और सेंटर ने मिलकर के अपने रेवेन्यू रिसोर्सेज को एक साथ किया, एक पूरा सिस्टम बनाया जिसमें सेंटर और स्टेट मिलकर के उसमें डिसीजन लेते हैं। तो स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर के साथ में बैठ करके एक अफोर्डेबल नेचर के बेसिस पे ये एक इंस्टीट्यूशन क्रिएट किया गया और ये जो इसका फाउंडेशन था वो कहीं ना कहीं जेटली जी ने खुद ने क्रिएट किया था, जो कि म्यूचुअल ट्रस्ट पे बेस्ड था और एक तरीके से एक कहते हैं ना ड्रीम कम्स ट्रू, वो वाली बात कहीं ना कहीं हुई जो पिछले एक दशक से वेटेड थी। अब देखते हैं कि जीएसटी ने अभी तक क्या किया है। देखो, जीएसटी में सत्रह डिफरेंट के टैक्सेस और थर्टीन सेसेस, ठीक है, सेसेस थर्टीन और सेवनटीन टैक्सेस को सबज्यूम किया। इससे फ़ायदा क्या हुआ कि आज लंबी लंबी सिटीज़ के बाहर लंबी लंबी ट्रकों की लाइन नहीं दिखाई देती, या फिर स्टेट्स जो बैरियर लगाया करते थे एक दूसरे के ऊपर टैक्स को लेकर के, तो उस चीज़ में भी कहीं ना कहीं म्यूचुअल ट्रस्ट देखा गया है, तो वो भी आज बहुत कम है, ज़्यादा नहीं दिखाई देते हैं या फिर ना के बराबर ही हैं। जबकि प्री जीएसटी एरा की बात की जाए तो वैल्यू एडेड टैक्स देख लो, एक्साइज ड्यूटीज़ देख लो, या सेंट्रल सर्विस टैक्स जो होते थे, इनका एक कैस्केडिंग इफेक्ट देखा जाता था। तो अल्टीमेटली कंज्यूमर पे इतना बर्डनसम होता था कि लगभग लगभग एवरेज थर्टी वन परसेंट तक टैक्स पे करना पड़ता था, जो कि बहुत ज़्यादा था। एग्जाम्पल यहाँ पे दे रहे हैं राइटर कि एंटरटेनमेंट टैक्स का आप एग्जाम्पल ले लो, तो वो कुछ स्टेट्स में तो पैंतीस परसेंट था, तो कुछ स्टेट्स में एक सौ दस परसेंट तक जा रहा था। तो ये एक डिस्क्रिमिनेटरी भी कहीं ना कहीं टैक्स सिस्टम था, तो उसकी वजह से भी कंज्यूमर्स को ज़्यादा हार्डशिप का सामना करना पड़ता था। साथ में ये टैक्स रेट भी बहुत ज़्यादा थी, तो ये बर्डन था कहीं ना कहीं कंज्यूमर्स पे। तो शुरुआती दो सालों का अगर देखा जाए जिसमें जीएसटी काउंसिल ने अपना पूरा परफॉर्मेंस दिया है, तो कलेक्शन भी धीरे-धीरे इम्प्रूव हो रहा है और साथ में टैक्स बर्डन भी जो है कंज्यूमर पे वो कम किया जा रहा है। तो ये अपने आप में एक अच्छा, एक अपन कह सकते हैं आउटकम पिछले दो सालों के अंदर, ठीक है। जब इंट्रोड्यूस किया गया था जीएसटी को, उस टाइम पे जो टैक्स स्लैब, टैक्स स्लैब इकतीस परसेंट का स्टार्टिंग में फाइनलाइज हो रहा था, उस स्लैब को भी अब धीरे-धीरे कम करते हुए अट्ठाईस परसेंट तक लेके आ गए हैं।
आपको पता होगा कि 0% से लेकर 0, 5, 12, 18, 28, 31 ऐसे करके 5-6 स्लैब हुई थी। फिर रिड्यूस करके अब 28, 18, 12, 5 और 0 इसमें रेंज में लेके आ गए। साथ में फर्दर और ज़्यादा ड्रास्टिक चेंजेस किए गए हैं जिनमें 18%, 12% रेंज में बहुत सारी कैटेगरीज को ला दिया गया है। मतलब 28% की कैटेगरी में अभी बहुत कम आइटम्स बचे हैं। जैसे कि सिनेमा टिकट की अगर बात की जाए तो इनिशियली जो 35 से लेके 100%, 110% जो टैक्स लगता था वो अभी केवल 12 से 18% की टैक्स रेंज में आ चुका है। तो कितना बेनिफिट हो रहा है कस्टमर को अपन देख सकते हैं। साथ में जो कॉमन गुड्स हैं, कॉमन आइटम्स हैं डेली यूसेज के हिसाब से, वो अभी 5% या फिर नील वाली कैटेगरी के अंदर आते हैं। जैसे कि रेस्टोरेंट और कंस्ट्रक्शन सर्विसेज की बात की जाए तो वो अभी केवल 5% की स्लैब में आते हैं, जो पहले बहुत ज़्यादा कॉस्टिंग हुआ करती थी सर्विस टैक्सेस के नाम पे अलग से। ऐसे ही कंस्ट्रक्शनल और रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्सेस की बात करें, उसमें भी पर्टिकुलर अफोर्डेबल हाउसिंग की बात की जाए तो वो केवल 1% पे आके रुका हुआ है जीएसटी में। ठीक है, तो इसी तरीके से आज के टाइम पे करंट सिनेरियो अगर देखा जाए तो 480 आइटम्स ऐसे हैं जो केवल 5% टैक्स रिजीम में आते हैं, 221 आइटम्स ऐसे हैं जो केवल 12% रिजीम में आते हैं और 617 आइटम्स हैं जो 18% टैक्स रिजीम में आते हैं और केवल 29 ऐसे आइटम हैं जो 28% टैक्स रिजीम में आते हैं, जो पहले बहुत ज़्यादा नंबर में हुआ करते थे। तो कहने का मतलब टैक्स का जो जो बर्डन हुआ करता था कंज्यूमर पे, उसको बहुत हद तक रिड्यूस कर दिया गया है। ठीक है, अभी क्या है, रेवेन्यू लॉस भी हुआ है और वो कितना अगर एनुअली देखा जाए तो लगभग लगभग 1 लाख करोड़ तक का एनुअल लॉस है रेवेन्यू में। तो रेवेन्यू अगर गवर्नमेंट को लॉस हो रहा है, that means tax rates में भी रिडक्शन किया है, तो इसका मतलब कंज्यूमर पे लोड भी कम हुआ है। ये चीज़ भी अपन देख सकते हैं। यहाँ पर राइटर आरबीआई का एक एनालिसिस कोट करते हैं और उसमें ये कहते हैं कि आरबीआई ने ये बोला है कि जब से रोल आउट हुआ है जीएसटी, तब से जीएसटी का इंसिडेंट शुरुआत में जो 14% हुआ करता था वो घट के 11.6% तक ही रह गया है। तो ये अपने आप में बहुत सिग्निफिकेंट एक कदम बता रहे हैं यहाँ पे कि इसकी वजह से आप देखो कि जो 14% का लोड रहता था टैक्स का वो अभी 11.6% रह गया है। तो ये अच्छी बात है। इसके साथ में बहुत से अदर कंसेशंस भी दिए गए थे जिसमें टैक्स थ्रेशोल्ड भी फिक्स की गई थी गुड्स के लिए, जो 40 लाख तक बढ़ा दिया गया था। साथ जो पहले 20 लाख हुआ करता था गुड्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो 40 लाख तक कर दिया गया। ऐसे ही एक कंपोजिशन स्कीम थी जिसमें जो छोटे ट्रेडर्स थे उनको एक रिलैक्सेशन देना कि भाई आपको एक लिमिटेड लेवल तक ही टैक्स देना है, इसके बाद में जो अदर जो रेंजेज हैं 5%, 10%, 5%, 12%, ये इसमें नहीं आना आपको। तो इसको भी 75 लाख से बढ़ा करके कितना कर दिया, 1.5 करोड़ तक की रेंज कर दी थी। ठीक है, पहले 75 लाख तक का जिसका टर्नओवर था एनुअल, उसको ही केवल ये कंपोजिशन जो स्कीम थी उसके अंडर में लिया हुआ था, पर अब डेढ़ करोड़ तक इसको बढ़ा के कर दिया है, तो इसका एम्बिएंट भी बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया है। ये एक तरीके से मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस सेक्टर के लिए अच्छा है, क्योंकि मैन्युफैक्चरर के लिए जो ये स्कीम है इसका बेनिफिट है, पहले दो परसेंट टैक्स देना पड़ता था तो वो केवल एक परसेंट ही देना पड़ रहा है। इसी चीज़ को आगे एक्सटेंड करते हुए सर्विस को भी इसमें इंक्लूड कर लिया गया है। तो कंपोजिशन स्कीम भी अपने आप में बहुत अच्छा कदम है, जिससे कि स्मॉल स्केल के ऊपर जो लोग इन्वेस्ट करते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा जॉब एम्प्लॉयमेंट या क्रिएशन करते हैं तो उनके लिए एक ये बेनिफिशियल पॉइंट रहा। इसी तरीके से इनपुट टैक्स क्रेडिट के बिना ही और भी इंटरेस्ट रेट को कम कर दिया गया है। इनपुट टैक्स क्रेडिट क्या होता है कि मान लो आपने एक जगह पे कोई चीज़ खरीदी ए और इस पे आपने टैक्स दे दिया पाँच रुपये, तो अब ये ए के बाद में ज-, मतलब ए लेवल पे वो चीज़ है उस पे लगे पाँच रुपये टैक्स। अब बी लेवल पे जैसे ही वो चीज़ गई तो उस पे ये पाँच रुपये एडजस्ट करके बचा हुआ, मान लो इसको टोटल लगाना है पंद्रह रुपये टैक्स, तो यहाँ पर टैक्स कितना लगेगा, ये पाँच रुपये हटा करके दस रुपये ये टैक्स एड ऑन करेगा। पहले क्या होता था, पाँच यहाँ पर और पंद्रह यहाँ पर करते थे, तो एक कैस्केडिंग इफेक्ट आता था। तो यहाँ पे बीस रुपये और यहाँ पर इफेक्टिव कितना, केवल पंद्रह बच जाएगा, क्योंकि पाँच यहाँ पर लगा दिए और दस बी लेवल पे लगा दिए, तो पाँच और दस पंद्रह केवल, तो पाँच रुपये का बेनिफिट हुआ। पाँच अपन देख सकते हैं कस्टमर के कस्टमर के पॉकेट पे लोड नहीं गया, ठीक है। तो ये इनपुट टैक्स क्रेडिट में स्पेशल लोअर रेट्स और कर दी गई विदाउट एनी एडजस्टमेंट, किसके लिए, कंस्ट्रक्शन और रेस्टोरेंट के लिए। तो आरबीआई की कैलकुलेशन के लिए अगर देखा जाए कि अकॉर्डिंग देखा रेवेन्यू लॉस जरूर हो रहा है, तो रेवेन्यू लॉस के साथ में कस्टमर को भी तो लेस टैक्स पे करना पड़ रहा है जीएसटी के अंडर में, तो ये तो बेनिफिशियल हो रहा है। इसी तरीके से टैक्स बेस को भी वाइडन किया गया है। पहले जहां पर टैक्स असेसमेंट में टोटल पैंसठ लाख लोग ही टैक्स के एम्बिएंट में थे, वो आज बढ़कर के लगभग एक पॉइंट दो करोड़ आ गए हैं जीएसटी एसएससीज के अंदर। तो ये चीज़ अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि टैक्स देने वाले या टैक्स, टैक्स जितना वाइडन अपना टैक्स सिस्टम होगा उतना ज़्यादा अच्छा है, बजाय कि कुछ लोगों पे ज़्यादा टैक्स लगाना। ये चीज़, ये सिस्टम इकोनॉमिक्स में बहुत इफेक्टिवली इंप्लीमेंट होता है और होना भी चाहिए। वो चीज़ यहाँ पर जीएसटी कहीं ना कहीं इंप्लीमेंट करता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर एवरेज रेवेन्यू कलेक्शन की बात की जाए पर मंथ, 2017-18 में जो 89,700 करोड़ था वो 2018-19 में बढ़ के 97,100 करोड़ हो गया। और अभी करंट 2019-2020 में देखा जाए तो एक कर-, एक लाख दो हज़ार करोड़ तक ये इंक्रीज हो चुका है। तो कहने का मतलब per month revenue under GST ये भी बढ़ता जा रहा है, ये स्टीडी इंक्रीज देखा जा रहा है, जबकि साथ में बहुत सारे कंसेशन और रेट रिडक्शन भी कंटिन्यू किए जा रहे हैं। तो इम्प्लीमेंटेशन कहीं ना कहीं इफेक्टिव वे में जाती हुई दिखाई देती है।
पर कुछ कॉन्सिक्वेंसेस भी हुए। कैसे कि जहाँ पर इंटरेस्ट रेट या फिर जो भी टैक्स रेट कम किए गए तो उसका कॉन्सिक्वेंस देखा गया था, देखा गया है टैक्स इन्वर्जन में। उसमें क्या होता है कि मैन्युफैक्चर्ड गुड्स हैं उनके ऊपर टैक्स स्लैब आपने रिड्यूस कर दी, तो होता क्या है, जब रॉ मटेरियल आप आउट ऑफ इंडिया से इंपोर्ट करते हो उस पर टैक्स कम ज़्यादा लगाते हो, और मैन्युफैक्चर्ड गुड के ऊपर अगर टैक्स आप कम लगाते हो तो मैन्युफैक्चर्ड गुड क्या होंगे, बाहर से इंपोर्ट कर लेंगे लोग, क्यों रॉ मटेरियल खरीद करके फिर यहाँ इंडिया में प्रोड्यूस करेंगे। तो ये छोटे जो एमएसएमईज हैं या फिर जो भी बड़े लेवल पे जॉब क्रिएटर्स हैं उनके लिए चैलेंजिंग साबित हो रहा है, जैसे कि footwears, fabric, readymade garments, bicycle, ink, pharma, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं। तो इनको कहीं ना कहीं टैक्स इन्वर्जन का खामियाजा भुगतना पड़ रहा है, क्योंकि ये रॉ मटेरियल बाहर से आता है फिर यहाँ पे फिनिश करके मैन्युफैक्चर करते हैं, जबकि डायरेक्ट मैन्युफैक्चर किया हुआ जो मटेरियल अगर बाहर से इंपोर्ट करते हैं तो वो सस्ता पड़ रहा है। तो इसलिए ये जो इन्वर्टेड ड्यूटी है ये कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है और इसकी वजह से कहीं ना कहीं एस्टिमेटेड रिफंड की ज़रूरत पड़ रही है कितनी, बीस हज़ार करोड़ रुपए पर ईयर तक की। तो ये एक कॉन्सिक्वेंस आया है टैक्स रिडक्स, रिड्यूस करने का, पर्टिकुलरली ऑन मैन्युफैक्चर्ड गुड्स। इस पे ध्यान देने की ज़रूरत है। आगे अगर देखें कंप्लायंस और सिंप्लीफिकेशन की, तो जीएसटी से स्मॉल यूनिट्स को फ्री किया हुआ है कि स्मॉल यूनिट्स को टैक्स देने की ज़रूरत नहीं है। और सबसे बढ़िया चीज़ है कि जिन लोगों को टैक्स नहीं देना है, जैसे कि अपन ने 40 लाख तक का वो जो एनुअल टर्नओवर की देखी थी जिनको जीएसटी एग्जाम्पशन दिया हुआ है, जो पहले 20 लाख ही था, उन लोगों को केवल एसएमएस ही करना है अपने फ़ोन से। ऐसा भी नहीं कि आपको बहुत ज़्यादा कुछ हार्डशिप से जाना पड़ेगा, सीए के पास जाना है, सॉफ्टवेयर अंडरस्टैंड करना है, केवल मैसेज करना है। साथ में मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स जिनका 1.5 करोड़ तक का टेन्योर है उनको कंपोजिशन स्कीम में केवल 1% तक का इंटरेस्ट देना पड़ रहा है। साथ में सर्विस प्रोवाइडर्स हैं उनको भी कंपोजिशन स्कीम के अंडर लेके आ गया और कह दिया गया कि भाई आपको फ्लैट 6% टैक्स ही देना है। तो ये एक तरीके से कंप्लायंस को इंश्योर करता है कि लोग इजी प्लेटफॉर्म को जल्दी से एक्सेस करें, तभी तो 1.2 करोड़ तक के जीएसटी फाइलिंग हो रही है कंटिन्यू। ठीक है, जीएसटी जो है एक IT enable platform है जहाँ पे सॉफ्टवेयर बेस्ड काम होता है, जो कि फ्री है स्मॉल टैक्स पेयर्स के लिए, जिसमें केवल एसएमएस करना है जी, अपन ने बात कर ही ली। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन सारा ऑनलाइन होता है, रिफंड प्रोसेस है वो भी ऑटोमेटिक होता है, और वो रिफंड प्रोसेस का जो अथॉरिटी है, डिस्पर्सल जो अथॉरिटी है जहाँ से रिफंडिंग होती है, वो केवल सेंटर है। तो कहने का मतलब कोई फिजिकल इंटरफेरेंस नहीं है किसी और बॉडी का, तो डायरेक्ट रिफंडिंग अकाउंट में आती है जो लोग टैक्स पे कर रहे हैं। तो इस तरीके से कंप्लायंस भी ज़्यादा हो रही है और सिंप्लीफिकेशन भी।
जीएसटी और एग्रीकल्चर का अगर देखें तो एग्रीकल्चर सेक्टर को बहुत सारे कंसेशन दे रखे हैं जीएसटी ने। एग्रीकल्चर इनपुट जैसे कि फर्टिलाइजर, मशीनरी, इनके जो टैक्सेज हैं इनके ऊपर टैक्सेस बहुत कम लग रहे हैं। साथ में दूसरे अगर इनपुट्स की बात करें जैसे कैटल, पोल्ट्री, एक्वेटिक फीड्स, इन पर भी नील रेट लग रही है अगर टैक्स की बात की जाए। एग्रीकल्चर प्रोड्यूस जैसे वेजिटेबल, फ्रूट्स, फ्लावर्स, फ्लावर्स हो गए, फूड ग्रेन हो गए, इनको भी जीएसटी से फ्री रखा गया है। तो डेयरी प्रोडक्ट है उनको भी छूट मिली हुई है। कहने का मतलब एग्रीकल्चर को ऑलमोस्ट जीरो स्लैब में रखा गया है या फिर कुछ चीज़ें हैं जहां पर माइनर सा टैक्स लगता है, माइन्यूट, ठीक है। ट्राइबल जो पीपल हैं जो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस के बेसिस पे उनकी लाइवलीहुड चलती है, जैसे कि लाख हो गया, सीसल लीव्स हो गया, सलक हो गया, इनको भी एग्जेम्पशन मिला हुआ है जीएसटी के under. Silk, cocoon, raw silk, wool, इनको भी नील रेटेड, जो पहले पाँच परसेंट स्लैब में आते थे वो आज जीरो परसेंट या फिर माइनर जीएसटी टैक्स के अंडर में आते हैं। इसी तरीके से जो सर्विस इनपुट्स होते हैं एग्रीकल्चर के लिए, जैसे labour, renting, leasing, agriculture machinery, ठीक है, ऐसे ही प्री कंडीशनिंग हो गया, राइपनिंग हो गया, वैक्सिंग, ये मतलब सारा हो गया, इनको भी जीएसटी में फ्री किया गया है। तो स्टोरेज और वेयर हाउसेज हैं उनको भी एग्जेम्पशन मिला हुआ है, जो कि जीएसटी से पहले जब टैक्स सिस्टम हुआ करता था वहाँ पर इनको पंद्रह परसेंट टैक्स देना पड़ता था। तो एग्रीकल्चर तो ऑलमोस्ट फ्री है टैक्स से। एमएसएमईज की बात की जाए तो एमएसएमईज को भी एक सेंसिटिव ट्रीटमेंट प्रोवाइड किया जा रहा है जीएसटी रिजीम में। आज पैंतीस से ज़्यादा ऐसे आइटम हैं जो अट्ठाईस परसेंट स्लैब से उठा करके अट्ठारह परसेंट स्लैब में लेकर आ गए हैं, और इसी अट्ठाईस से सात आइटम ऐसे हैं जो बारह परसेंट में आ गए, और पांच आइटम ऐसे हैं जो अट्ठाईस परसेंट से उठा करके कहाँ उठा कहाँ ले सॉरी छः आइटम ऐसे हैं जो पाँच परसेंट की स्लैब में लेके आ गए। कहने का मतलब पैंतीस आइटम ऐसे हैं जिनको अट्ठाईस परसेंट की स्लैब से छोटी स्लैब में ला करके पिक कर पुट कर दिया गया है। साथ में ये भी ध्यान रखा जा रहा है कि लार्ज एम्प्लॉयमेंट जनरेटिंग जो भी एक्टिविटीज़ वाली फॉर्म्स होती है, जैसे कि रफ डायमंड प्रोसेसिंग हो गई, उनकी पॉलिशिंग करना हो गया, उनका उनके ऊपर जो जीएसटी टैक्स जो लगता था वो तीन परसेंट से घटा करके पॉइंट पाँच परसेंट कर दिया गया है। इसी तरीके से एमएसएमईज जो कि सर्विस प्रोवाइड करती है, फॉर एग्जांपल रेस्टोरेंट हो गया, अम्यूज़मेंट पार्क हो गया, ऑनलाइन एजुकेशनल जर्नल्स हो गई, इनको भी बहुत हद तक टैक्स में रिलैक्सेशन प्रोवाइड कर दी गई है। जीएसटी काउंसिल एक अपने इंडिया का जो फेडरलिज्म की बात होती है उसके लिए अरुण जेटली जी ने डिस्क्राइब किया था कि ये पहला एक्सपेरिमेंट है जहां पर हम फेडरल इंस्टीट्यूट को स्टैब्लिश कर रहे हैं, जहां पर स्टेट्स और जो नेशन सेंट्रल गवर्नमेंट है उनकी इक्वल से होगी। तो ये जो बॉडी है ये कहीं ना कहीं बिहेव करती भी दिखाई दे रही है अपनी अटमोस्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ में।
अभी तक 40 मीटिंग्स हो चुकी हैं, फोर्टी फर्स्ट मीटिंग अभी ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अगस्त को होने वाली है। तो इसमें कहीं ना कहीं टारगेट ये रहेगा कि जो कंपनसेशन सेस है वो लगाने की बात हो रही है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन की वजह से लॉकडाउन और कॉन्सिक्वेंशियल जो डेफरल्स हो गए, जो लोगों ने टैक्स पे करना था उसमें कहीं डेफरल आ चुके हैं, तो उसकी वजह से एक प्रॉपर रेवेन्यू कलेक्शन नहीं आ पा रहा है। तो कंपनसेशन सेस एक अपने आप में टारगेट रहेगा जिसके ऊपर अभी डिबेट होगा, और साथ में स्टेट्स को उनका जो पेमेंट मिलना था जिसमें डिले हो रहा है वो कहीं ना कहीं रिजॉल्व आउट करने की बात की जाएगी। और ये जो कंपनसेशन टैक्स सेस जो लगाया जाएगा वो लग्जरी या फिर सिन गुड्स पे लगाया जाएगा, जैसे कि टोबैको हो गया, टोबैको प्रोडक्ट हो गया, कोल हो गया, अल्कोहल हो गया, इस तरीके से, या ऑटोमोबाइल्स हो गए, इनके ऊपर लगेगा वो टैक्स। तो ये जो टारगेट है ये कहीं ना कहीं अभी जो अपकमिंग मीटिंग है उसका अश्योर है, ये एजेंडा इसी पे बात किया जाएगा कि स्टेट्स के पास में जो रेवेन्यू की कमी है वो पूरी की जाए। जिस टाइम पे जब जीएसटी काउंसिल स्टैब्लिश की गई थी तो एक बात फिक्स की गई थी कि स्टेट्स को अगर रेवेन्यू लॉस होता है जीएसटी इंप्लीमेंटेशन की वजह से तो उनको पाँच साल तक कंपनसेशन प्रोवाइड किया जाएगा, और उस कंपनसेशन में अगर कहीं प्रॉब्लम आती है तो एक मीटिंग वापस से फाइनलाइज करेगी कि हम किस तरीके से रिसोर्सेज को राइज कर सकते हैं, चाहे हमें उधार ही क्यों ना लेना पड़े मार्केट से। हाँ, वो बात सही है कि बोरोइंग अगर अपन कर लेंगे तो आने वाले सालों के अंदर उस बोरोइंग को प्रीपे कर दिया जाएगा। तो कहने का मतलब ये चीज़ पहले से क्लियर थी, पर ये एक अनप्रेसिडेंटेड सिचुएशन आ गई है कोविड नाइन्टीन की, तो इसमें थोड़ा सा जल्दी से इनको कदम उठाने में प्रॉब्लम आ रही है। तो अभी ये मीटिंग कहीं ना कहीं अभी जो सेवेंथ मीट, फोर्टी फर्स्ट मीटिंग होगी ट्वेंटी सेवेंथ अगस्त को, वो बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट है। लास्ट में राइटर एक चीज़ कह रहे हैं कि जो हमारा एक क्वेस्ट था, हमारा जो एक पूरी जर्नी थी जिसमें वन मार्केट, इंडिया को एक वन मार्केट की तरह हमें बनाना था, जिसमें सेंटर और स्टेट जो हैं कलेक्टिवली फिस्कल राइट्स को कहीं ना कहीं पूल करेंगे, एक साथ लेकर के आएंगे to establish healthy federal body, जो कि जीएसटी काउंसिल है। चैलेंजेस बहुत सारे हैं रेवेन्यू जनरेशन को लेकर के और साथ में टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट को लेकर के, क्योंकि टेक्निकली देखा जाए तो टेक्नोलॉजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर इंडिया में अभी भी वीक है, साथ में लोगों की अवेयरनेस नहीं है, एजुकेशन की कमी है। तो ये चैलेंजेस अपने आप में हैं और कोरोना वायरस ने और भी ज़्यादा डिटेरियोरेट कर दिया है परिस्थिति को। तो इस परिस्थिति में भी स्टेट्स ने अपनी एक मैच्योरिटी और अंडरस्टैंडिंग को दिखाया है और एक जो स्पिरिट होती है जिसमें कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी और स्टेटमेंटशिप की जो एक एटीट्यूड दिखाया है, तो इसकी वजह से म्यूचुअल ट्रस्ट भी बढ़ा है स्टेट्स और सेंटर के बीच में और कॉन्फिडेंस भी बढ़ता गया है।
तो कोऑपरेटिव फेडरलिज्म के बारे में जब बात आती है तो जीएसटी अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, जीएसटी काउंसिल बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हम कहीं ना कहीं आज इंडिया को एक सिंगल मार्केट के तौर पे देख पा रहे हैं, तो ये किसकी वजह से है? हमारे former finance minister Arun Jaitley ji की वजह से। तो यहाँ पर आप जो पॉलिटिकल पॉइंट है, पॉलिटिकल पॉइंट इतने ज़्यादा थे नहीं, उनको आप एक्सक्लूड करके ये आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट था, ध्यान रखना आप इसका। नेक्स्ट, डिग्निटी एमिड कोविड, ये माला कपूर, शंकर दास और अनुप्रिया मलिक के द्वारा लिखा हुआ आर्टिकल है, बढ़िया आर्टिकल है, देखते हैं क्या है इसमें। देखो, यूएसए का एक सेंटर फॉर डिजीज़ कंट्रोल है, उन्होंने एक रिसर्च की और उसमें ये बताया कि कोविड नाइन्टीन की वजह से जितनी डेथ्स हुई हैं उनमें से 25% डेथ तो 55 इयर्स की एज या उससे ज़्यादा की एज वाले लोगों की हुई है, तो मतलब क्वार्टर डेथ्स, एक सिग्निफिकेंट डेटा है। पर प्रॉब्लम ये है, जो चीज़ निकल के आई वो ये है कि ये जो डेथ्स हैं ये वायरस की वजह से ही नहीं हुई है, इसके अलावा भी बहुत सारे रीजन थे, जैसे कि social distancing, self isolation, travelling restriction. तो इससे क्या हुआ, वो अपनी हेल्थ केयर को एक्सेसिबिलिटी को कहीं ना कहीं खोते हुए दिखाई दे गए। उनकी जो regular treatment, regular meeting doctors के साथ होनी थी वो नहीं हो पाई, तो वो भी कहीं ना कहीं इक्वली रोल प्ले कर रही थी। जैसे कि एल्डर पर्सन को बोल दिया गया कि आपको सेल्फ आइसोलेशन में रहना पड़ेगा, तो वो कहीं ना कहीं एक उनके लिए ज़्यादा घातक साबित होता हुआ दिखाई दिया। हाँ, ये बात सही है कि कोविड नाइन्टीन को कंट्रोल करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है सेल्फ आइसोलेशन या सोशल डिस्टेंसिंग ने, पर अगर अपन देखें इंटरजनरेशनल टाइज, दादा का पोते से जो लिंक रहता है, साथ में फिर आप अचानक से बोलते हो कि फिजिकल डिस्टेंसिंग करो, तो वो अपने आप में बहुत डिफिकल्ट है। अगर इंडिया की बात की जाए तो एल्डरली पीपल, लगभग 88% एल्डरली पीपल जो हैं वो अपने बच्चों के साथ में रहते हैं, तो उनका कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्टैक्ट में आना और इन्फेक्ट होना, ये कहीं ना कहीं चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं कि बच्चे तो क्या है, वही बात सोशल डिस्टेंसिंग का मैटर क्या था, यही था कि आप हो सकता है आप हेल्दी हो तो आप बीमार हो, आपके इन्फेक्शन हो गया पर आपकी बॉडी पे इतना इफेक्ट नहीं आया, पर आपके घर में ही कोई बीमार है, आपके पड़ोस में ही कोई बीमार है, उनसे अगर आप मिलते हो रिपीटेडली और उनकी इम्यूनिटी वीक है तो उनसे मिलने पे उनको डे-, उनकी डेथ हो जाती है। तो वो चीज़ जो है वो बड़े लोगों में, बुजुर्ग लोगों में कहीं ना कहीं ज़्यादा रहती है। तो इस वजह से कहीं ना कहीं इनके लिए ये डिफ़िकल्टी भी थी डिस्टेंसिंग मेंटेन करना, तो कहीं ना कहीं वो वल्नरेबल भी थे। तो हमारी जो इंडिया की एक्सटेंडिंग फैमिलीज़ हैं वहाँ पर एक फैसिलिटी क्या होती है, जब बूढ़े साथ में होते हैं तो उनको उनका जो हेल्थ केयर या फिर बेसिक नीड्स होती है वो कहीं ना कहीं अवेल होती रहती हैं। दो तीन बंदे हैं मान लो घर के अंदर, तो किसी एक को एक काम बोल दिया, किसी दो को दूसरे को दो काम बोल, दूसरा काम बोल दिया, तो ऐसे करके वर्क डिवीज़न होता तो उनकी टेक केयर अच्छे से हो पाती थी। तो हुआ क्या है, इसी वजह से कहीं ना कहीं एक प्रॉब्लम देखी गई है कि उनको हेल्थ केयर एक्सेसिबिलिटी कहीं ना कहीं उनकी इंश्योर नहीं हो पाई। दूसरी तरफ अगर देखें इंडिया में तो 17 मिलियन जो बूढ़े लोग हैं वो एक्सटेंडेड फैमिली के साथ में नहीं रहे, उनको सेल्फ आइसोलेशन या फिर सोशल डिस्टेंसिंग मैनेज करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आई, पर उनको प्रॉब्लम क्या आई, फूड, वाटर और बेसिक सर्विसेज को एक्सेस करने में। क्यों? क्योंकि लॉकडाउन के टाइम पे आप बाहर नहीं निकल पा रहे थे, आप दुकान पे नहीं जाते हो, शॉप पे कुछ खरीद नहीं पा रहे हो, तो उन चीज़ों को आप कहीं ना कहीं इंश्योर करने में अपन वीक रहे। फिर बात आती है कि जो बूढ़े लोग हैं जो अकेले रह रहे हैं उनको टेक्नोलॉजिकल या फिर इंटरनेट एक्सेसिबिलिटी उनकी इंश्योर हो जाती तो वो ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते थे। पर अगर उसकी भी बात करें तो इंडिया में केवल बूढ़े लोगों में से सात परसेंट ही ऐसे लोग हैं जिनके पास में स्मार्टफोन है। तो अपन देख सकते हैं कितना वीक पेनिट्रेशन है अगर ये टेक्नोलॉजिकल डिसरप्शन को अपन यूटिलाइज करने की बात भी करें तो। ठीक है, लिटरेसी रेट है वो भी बहुत कम है, तो टेक्नोलॉजी को एक्सेस करने का जो क्राइटेरिया है, जो अप्रोच है, वो अपने आप में बहुत कम है। साथ में इंफॉर्मेशन भी वो एक्सेस नहीं कर पाए प्रॉपरली, तो ये चीज़ और भी ज़्यादा ग्रेव बन जाती है सिचुएशन। ठीक है, कुछ रिपोर्ट्स हैं, ये जो रिपोर्ट थी यूएसए बेस्ड, तो उस रिपोर्ट में ये भी इंडिकेट किया हुआ है कि हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ को एक्सेस करने में बहुत ज़्यादा परेशानी हुई है और उसको और ज़्यादा एग्रीवेट कर दिया फिजिकल डिसेबिलिटीज़ ने, और इस तरीके से जो कम्युनिकेबल डिजीज़ थी जो ये आई, इसने और भी ज़्यादा हिंडर और भी ज़्यादा परेशानी कर बढ़ा दी। अगर ओपीडी पेश ओपीडी सेक्शन की बात की जाए जहाँ पर नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ को ट्रीट किया जाता है, वो भी सीवियरली सीवियरली अफेक्ट हुआ है। किसकी वजह से? कोविड नाइन्टीन की वजह से, क्योंकि हॉस्पिटल्स में जाने से डर रहे थे लोग। वो भी ये कहा गया कि भाई बूढ़े लोगों को ज़्यादा वल्नरेबिलिटी है, हाँ बेशक है, पर उसकी वजह से और भी ज़्यादा कॉन्सिक्वेंस बढ़ के आए हैं। अगर ओल्डर पीपल की बात की जाए तो उन्होंने अपने खुद के ट्रीटमेंट, जो खुद की एलिमेंट्स थी, जो परेशानियां थी, इलनेसेस थी, उनको मिस आउट किया है। मेडिकल चेकअप्स को जो फ्रीक्वेंटली होने चाहिए थे उनको इनफ्रीक्वेंट कर दिया है। उसकी वजह से मोर्टेलिटी रेट जो है वो एल्डर पर्सन्स में ज़्यादा दिखाई दी रही दे रही है अभी कोविड नाइन्टीन के टाइम पे। ठीक है, साथ में जो इकोनॉमिक वर्क्स होते हैं, कोई भी एक्टिविटी हो रही है उसकी वजह उनमें भी अगर देखो, उस सेगमेंट में भी देखा जाए तो एल्डर्स को 80% को इनएडिक्वेट सैलरी प्रोवाइड की जाती है, वो दूसरों पे डिपेंडेंट होते हैं फाइनेंशियली अगर देखें तो ये अपने आप में एक और डिफिकल्ट सर्कमस्टांस निकल के आती है। गवर्नमेंट ने बेशक फर्स्ट रिलीफ पैकेज जब रिलीज़ किया गया था उसमें वन थाउजेंड रुपीज़ सीधे टारगेट किए गए थे, जिसमें पेंशन के तौर पे दिए गए थे तीस मिलियन विडोज़ को और साथ में सीनियर सिटीजन्स को। पर हुआ क्या, इसमें ये जो फैसिलिटी है ये आपने अवेल कराई केवल ट्वेंटी परसेंट ओल्डर पीपल को, तो एट्टी परसेंट की जो सिक्योरिटी है वो नहीं इंश्योर हो पाई। साथ में जो सेकंड रिलीफ पैकेज दिया गया उसमें सीनियर सिटीजन्स को कवर ही नहीं किया गया, तो ये अपने आप में और भी ज़्यादा परेशानी, परेशानी का कारण बनती है। तो यहाँ पर राइटर एक इम्पॉर्टेंट बात बोलते हैं कि हेल्थ केयर स्कीम जैसे कि आयुष्मान भारत योजना है, इसमें हमें एक स्पेशल प्रोविज़न करना चाहिए एल्डरली पीपल के लिए। टेली हेल्थ या फिर मोबाइल बेस्ड जो होम हेल्थ सर्विसेज अपन प्रोवाइड कर सकते हैं, जिनमें चेकअप्स भी कंडक्ट हो सकते हैं, उसको हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रोवाइड करना चाहिए और डायरेक्ट सब्सिडी और पेंशन प्रोवाइड करनी चाहिए, जिससे कि health care services difficult times में ईजिली अवेलेबल हो सके बूढ़े लोगों को। तो हमें उनकी डिग्निफाइड लाइफ को इंश्योर करने के लिए इन एसेंशियल राइट्स और एसेंशियल सर्विसेज को इंश्योर करने की ज़रूरत है। ठीक है, तो ये दो आर्टिकल अपने कंप्लीट होते हैं। थर्ड आर्टिकल ये है online path to health care. ये आर्टिकल लिखा है के मदन गोपाल और सूर्य प्रभा सदाशिवन ने। ये भी आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हेल्थ केयर का इशू अभी कोविड नाइन्टीन के बाद में बहुत ही गजब तरीके से एक्सपोज हुआ है कि क्या कमियां हैं हमारे सिस्टम में। तो इंडियन हेल्थ केयर सिस्टम जो है वो पिछले दशक में बहुत ही अच्छे से या फिर इवॉल्वमेंट मतलब उसमें एडवांसमेंट हुआ है by with the adoption of new technology, नई टेक्नोलॉजीज़ को अडॉप्ट करते हुए, जिससे कि फोकस किया गया है कि कैसे भी सर्विस क्वालिटी को इम्प्रूव किया जा सके। हाँ, फिर भी कहीं ना कहीं यूनिफॉर्मिटी और इंक्लूसिवनेस की बात की जाए अक्रॉस द कंट्री, वो कहीं ना कहीं यूनिफॉर्म नहीं है, इक्वली प्रोवाइड नहीं होती है। आज अगर एक तरफ अपन देखें जहाँ पर state of art private facilities हैं, जहाँ पर एडवांस टेस्टिंग होती है, ट्रीटमेंट टेक्नोलॉजी बहुत एडवांस्ड होती है, जो कि केवल अर्बन पीपल के लिए ही एक्सेसिबल है, तो दूसरी तरफ एक ऐसा सेक्शन भी है जो बहुत गरीबी से, गरीबी के चंगुल में फंसा हुआ है, उनको बेसिक केयर है वो भी नहीं मिल पा रही है। तो ये अपने आप में एक डिवाइड दिखा रहा है हेल्थ केयर सिस्टम का। देखो, डिवाइड की इंडिया में तो हर जगह प्रॉब्लम है। कास्ट सिस्टम को उठा के देख लो, इकोनॉमिक सिस्टम की उठा के देख लो, पॉलिटिकल सिस्टम की उठा के देख लो, हर जगह पे दो सेक्शन बन रहे हैं, हैव्स एंड हैव नॉट। बस जो मार्क्स का, कार्ल मार्क्स का जो <laughs> सिस्टम है वो कहीं ना कहीं अप्लाई होता ही दिखता है। खैर कोई नहीं, आगे बढ़ते हैं अपन। कोविड नाइन्टीन क्राइसिस ने ये जो क्रैक है, जो गैप है हेल्थ सिस्टम में, इसको और भी प्रोमिनेंटली एक्सपोज किया है। हर दिन नए चैलेंजेस निकल के आ रहे हैं और इन चैलेंजेस को हमें देखना पड़ेगा और इनको फिक्स करने की ज़रूरत है। ये अपने आप में बहुत ज़्यादा क्रूशियल है आगे आने वाले टाइम में, इन आगे फर्दर जो भी इश्यूज़ हैं उनको टैकल करने में, जिसमें एक इशू है लो हेल्थ अवेयरनेस।
पुअर एजुकेशन, ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे हमें ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। लिटरेसी लेवल को इंक्रीज़ करने की ज़रूरत है। हाँ, ये बात ठीक है कि रिसेंटली जो रीजनल एफर्ट्स हुए हैं, लोकल लेवल पे लोगों को अवेयर किया गया है, उसने प्रॉमिसिंग रिजल्ट्स भी दिखाए हैं, पर फिर भी हमें अक्रॉस the country अगर बात की जाए, दो रीजन्स के बीच में कंपेयर किया जाए तो डिफरेंस बहुत ज़्यादा दिखाई देता है। यहाँ पर एग्जाम्पल देते हैं कि बिहार और झारखंड एजुकेशन और इनके हिसाब से बहुत बैकवर्ड कंसिडर किया जाता है। यहाँ पर अवेयरनेस इंक्रीज करी गई अबॉर्शन से रिलेटेड, तो वहाँ पर एक बिहेवियरल चेंज भी ऑटोमेटिक दिखाई देने लग गया है। तो ये जो एफर्ट्स हैं ये हमें ज़्यादा करने की ज़रूरत है, चाहे वो पर्सनल लेवल पे करो, चाहे जो कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का लेवल है वहाँ पर करो, लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा सेंसिटाइज करो जिससे कि हेल्थ इश्यूज़ को लेकर के उनके बिहेवियर को अपन चेंज कर सकें। इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल क्या है? कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के टाइम पे जो सोशल डिस्टेंसिंग की बात की थी, मास्क लगाने की बात की थी, हैंड रिपीटेड हैंड वॉश की बात की थी, उसकी वजह से आज हज़ारों ज़िंदगियां बची हैं। तो ये बिहेवियरल चेंज ही तो है, इसके ऊपर हमें ध्यान देने की ज़रूरत है। साथ में क्वालिटी हेल्थ केयर एक्सेसिबिलिटी भी हमें इंश्योर करने की ज़रूरत है, पर्टिकुलरली रूरल पॉपुलेशन में। ये भी अपने आप में एक बड़ा चैलेंज निकल के आता है, क्योंकि रूरल पॉपुलेशन में क्या है कि वहाँ पर हॉस्पिटल्स बहुत दूर लोकेटेड होते हैं, तो उनकी कोशिश ये रहती है कि हम कैसे भी करके अवॉइड करें इन हेल्थ फैसिलिटीज़ को एक्सेस करने से। तो वो तब तक नहीं जगते जब तक कि वो सीरियस कॉम्प्लिकेशन में कन्वर्ट ना हो जाए, और इसकी वजह से कहीं ना कहीं नेगेटिव इफेक्ट आता है अल्टीमेटली कंट्री के पूरे हेल्थ केयर सिस्टम पे। जो आज हेल्दी है या फिर शुरुआती सिम्टम्स में ही अगर उसको ट्रीटमेंट मिल जाए किसी भी पेशेंट को, तो वो आने वाले टाइम पे सीवियरली बीमार नहीं होगा, तो कंट्री का हेल्थ केयर सिस्टम भी बर्डनसम नहीं होगा। तो वो भी प्रॉब्लम अपन पहले से कर सकते हैं। वही बात, prevention is better than cure. तो वो बात कब होती है? जब आप अवेयर करके रखते हो लोगों को। इसी तरीके से हमें आइडेंटिफाई करने की ज़रूरत है, एनालाइज करने की ज़रूरत है कि क्या बैरियर्स हैं इन हेल्थ केयर सिस्टम्स को एक्सेस करने में, चाहे वो जियोग्राफिकल हो, चाहे सोशल हो, चाहे फिनेंशियल हो या सिस्टमेटिक हो। लोगों को सेंसिटाइज करना चाहिए, इससे हम लॉन्ग टर्म एक्शंस को इंश्योर कर सकते हैं और इन सारी प्रॉब्लम को रिमूव कर सकते हैं। केवल डॉक्टर, नर्सेज, मेडिकल और टेक्निकल स्टाफ्स को ही ट्रेन करने की ज़रूरत नहीं है, केवल इनको ट्रेन करना, स्किल या इक्विप करने की ज़रूरत नहीं है। इनका all over country regional basis देखा जाए तो इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए हर रीजन में, according to the number of people वहाँ पर ये अवेल होने चाहिए। ये जो स्टाफ्स हैं, ये पर्सनल्स हैं, इनकी अवेलेबिलिटी इंश्योर करनी चाहिए, जो कि रिमोट और रूरल एरियाज़ में इनकी शॉर्टेज देखी जाती है, तो ये सिचुएशन और ज़्यादा ग्रेव हो जाती है और कंट्री के हेल्थ केयर सिस्टम पे और ज़्यादा बर्डन बढ़ता है।
इस वजह से हमें कहीं ना कहीं क्लियर एनफोर्सेबल पॉलिसी बनाने की ज़रूरत है जिससे कि ह्यूमन रिसोर्सेज को मोबिलाइज करें और एक सिंगल पेशेंट को जितनी टेक केयर की ज़रूरत है उतनी उनको केयर मिले। पब्लिक हॉस्पिटल्स की अगर बात करें तो उनका तो कहना ही क्या, उनका तो बहुत ही बुरा हाल है, अनरिलायबल, इनडिफरेंट क्वालिटी के हैं। जबकि प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो वहाँ पर कहीं ना कहीं अच्छी क्वालिटी की क्वालिटी हेल्थ केयर मिलती है। तो अगर किसी की पॉकेट अलाउ करती है, अफोर्ड कर सकती है, तो हमेशा फर्स्ट चॉइस किसी भी पेशेंट की प्राइवेट सेक्टर ही रहती है, प्राइवेट हॉस्पिटल ही रहता है। तो हमें जो पब्लिक हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको भी हमें बेटर करना पड़ेगा और जो प्राइवेट सेक्टर में जो ज़्यादा पैसे लगते हैं उनको भी हमें रेगुलेट करने की ज़रूरत है, उनको भी एक मिनिमम या एडिक्वेट लेवल तक लेके आने की ज़रूरत है जिससे कि किसी गरीब के पॉकेट पे ज़्यादा लोड ना पड़े। हेल्थ केयर सेक्टर को और भी ज़्यादा हमें ध्यान देने की ज़रूरत है क्योंकि आज आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। क्यों? अलग-अलग टेस्ट करवा लिए जाते हैं, अलग-अलग प्रोसीजर्स के थ्रू जाना पड़ता है, तो इनको हमें एलिमिनेट करने की ज़रूरत है। हमें एक क्लियर डिमार्केशन करने की ज़रूरत है जिसमें कि एक प्रॉपर अकाउंटेबिलिटी इंश्योर की जा सके हेल्थ केयर सेक्टर की। तो इन प्रॉब्लम्स को हम रिजॉल्व कैसे कर सकते हैं? जब एक कम्युनिकेटिव और एक रिस्पॉन्सिबल कल्चर अपन डेवलप कर सकें जिसमें डिजिटल इनोवेशन जो है वो एक बड़ा रोल प्ले कर सकता है। वो कैसे? देखो, जब कभी भी किसी डॉक्टर को किसी पेशेंट को चेक करना है तो उसके पहले उसकी जो हेल्थ हिस्ट्री रही हुई है उससे रिलेटेड उसको इन्फॉर्मेशन लेनी हो तो केवल एक आईडी नंबर या फिर डायरेक्टली एक्सेस कर ले तो उसको एक लॉन्ग टर्म में इजीली वो पेशेंट को ट्रीट कर पाएगा और केवल प्रीवियस हिस्ट्री को जानने में डॉक्टर को ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, तो उनका एक प्रेशियस टाइम जो है वो सेव होगा। इसी, इसी तरीके से अपन देख सकते हैं जो पेशेंट्स हैं वो भी डिस्टेंस से डॉक्टर्स को एक्सेस कर पाएगा, अपनी खुद की डिटेल देख करके, स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स के बारे में पता करके फिर उनको अप्रोच कर सकेगा। तो कहने का मतलब one to one communication proper establish होगा तो हेल्थ केयर और अच्छे से हेल्थ केयर और अच्छे से इंश्योर की जा सकती है। शुरुआती अगर शुरुआती स्टेज पे ही पेशेंट को कोई प्रॉब्लम आ रही है और वो अगर अपना डेटा ऑनलाइन अगर अपडेट कर देता है और फिर जाकर के स्पेशलिस्ट डॉक्टर से मिलता है तो उसके लिए डॉक्टर के लिए ईजी गोइंग रहता है। इसमें टाइम सेविंग है और टाइम पे ट्रीटमेंट प्रोवाइड होना, दोनों चीज़ें हो जाती हैं। अभी कोविड नाइन्टीन के टाइम पे जो oximeter sky sky rocketed oximeter की जो डिटेल्स थी वो डॉक्टर्स के पास में सीधी पहुंच गई, तो बिना किसी रिस्क लिए सोशल डिस्टेंसिंग भी मेंटेन हो रही है और ऑक्सीजन लेवल को डॉक्टर अपने घर पे बैठे-बैठे या फिर हॉस्पिटल में बैठे-बैठे पेशेंट का चेक कर पा रहे हैं।
इसी हिसाब से दूसरा देख सकते हैं अपन ड्रोन डिलीवरी सिस्टम, जिसमें लाइफ सेविंग मेडिसिन को डिलीवर करना या ब्लड सैंपल्स को लेना, इन सारी चीज़ों को इंश्योर करने में ड्रोन फैसिलिटी बहुत अच्छी रह सकती है। इससे क्या होगा, रिमोटली या फिर रूरल एरियाज में भी आप हेल्थ केयर बढ़िया से इंश्योर कर पाओगे। तो कहीं ना कहीं हमें सेकंड्स के एक दरमियान, मतलब within a fraction of second facility avail कराई जा सकती है बाय यूजिंग टेक्नोलॉजी। तो हमारे यहाँ पर जो डिजिटल एडॉप्शन है उस पर डिपेंड करता है कि कितनी जल्दी लोग अवेयर होते हैं, कितनी जल्दी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होता है, कितनी जल्दी पब्लिक हेल्थ फैसिलिटी भी डिजिटली एडवांस होती है। उतनी ही जल्दी हम हमारी जो कंस्ट्रेंट्स हैं जो हेल्थ केयर सिस्टम में अभी देखे जा रहे हैं कोविड नाइन्टीन के टाइम पे और बढ़िया तरीके से एक्सपोज हुए हैं, उनको हम रिजॉल्व कर सकते हैं और साथ में अफोर्डेबिलिटी भी इंश्योर करने की ज़रूरत है लॉन्ग टर्म में। तो ये जो बेसिक हेल्थ केयर चैलेंजेस हैं इनको सॉल्व करने की ज़रूरत है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी से हम यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज को इंश्योर कर सकते हैं, जिसमें कि इक्विटेबल, फेयर और ट्रांसपेरेंट मैनर में हेल्थ सिक्योर की जा सकती है लोगों की। ठीक है, तो इस तरीके से तीसरा आर्टिकल भी कंप्लीट होता है। और fourth and final article is about a deepening alliance. ये आर्टिकल है अभी जो मीटिंग हुई है पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर और चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर के बीच में, कहाँ पर, island province of Hainan China में, जिसमें एक जॉइंट स्टेटमेंट डिक्लेयर किया गया है। ये चीज़ कहीं ना कहीं फिर से कंसोलिडेट करती है कि ऑल वेदर पार्टनरशिप उसकी और ज़्यादा ब्रॉडनिंग हुई है और ज़्यादा इश्यूज़ पे ये बात करना शुरू कर चुके हैं चाइना और पाकिस्तान, जो कि इंडिया के लिए कहीं ना कहीं एडवर्सरीज हैं दोनों तरफ से, एक वेस्ट में तो एक नॉर्थ में, दोनों तरफ से, नॉर्थ ईस्ट की तरफ, दोनों तरफ से ये अगर साथ में आते हैं तो इंडिया के लिए दो फ्रंट कहीं ना कहीं ओपन रहते हैं। अब इनकी जो एक तरीके से मीटिंग्स हो रही हैं, इनका जो एक कंसोलिडेशन हो रहा है, पार्टनरशिप बन रही है, वो इकोनॉमिक, कॉमर्शियल, पॉलिटिकल, सिक्योरिटी हर एक सेगमेंट में जानी शुरू हो चुकी है। अभी इस राउंड की जो मीटिंग हुई है इसमें कहीं ना कहीं ज़्यादा सिग्निफिकेंस तब आ जाती है जब इंडिया और चाइना के बीच में अभी तक भी मिलिट्री स्टैंड ऑफ है वो ईस्टर्न लद्दाख वाले रीजन में रिजॉल्व नहीं हुआ है, तो ज़्यादा सिग्निफिकेंट हो जाता है इंडिया पाकिस्तान का चाइना के पास में जाना। तो इंडिया को इस परिस्थिति, इस कॉन्सिक्वेंस से कोप करने की ज़्यादा ज़रूरत है, जिसमें पाकिस्तान और चाइना के बीच में पार्टनरशिप लगातार बढ़ती जा रही है। और इसको देखा जाए तो नाइनटीन फिफ्टीज़ से इनकी रिलेशनशिप को देखा जा सकता है, जिसको इंडिया ने कहीं ना कहीं ओवर कॉन्फिडेंटली या फिर इग्नोर किया है, अंडर एस्टिमेट किया है।
अगर अपन देखें तो हमेशा पाकिस्तान और चाइना का अलायंस है वो कहीं ना कहीं लगातार बढ़ता जा रहा है अगर 1950 से देखा जाए तो। इमीडिएट कंसर्न तो क्या है जिसमें चाइना और पाकिस्तान ने मिलकर के पॉलिटिकल कोऑर्डिनेशन स्टेब्लिश किया है, जिसके बेसिस पे कश्मीर में जो कॉन्स्टिट्यूशनल चेंज किए हैं दिल्ली ने, उनको सीधा इंटरनेशनल लेवल पे कंडेम करने के लिए एक मोबिलाइजेशन कराया है। अलग-अलग जो भी लाइक माइंडेड कंट्रीज थे उनको एक साथ लेकर के आए, जैसे मलेशिया हो गया, टर्की हो गया, इनके साथ में स्टेटमेंट। साथ में अभी जो ये जो स्टेटमेंट है जिसमें वेंग चाइनीज़ फॉरेन मिनिस्टर और कुरैशी पाकिस्तानी फॉरेन मिनिस्टर, इसमें चाइना का फिर से ये जॉइंट स्टेटमेंट में आना एक रीअफर्म करता है कि इंडिया के अगेंस्ट में जो कश्मीर वाला जो इशू है उस पे दोनों के दोनों एक साथ खड़े दिखाई दे रहे हैं। दोनों कंट्रीज़ का जो कोर इंटरेस्ट है वो कुछ और है रिलीजन को हटा करके। पाकिस्तान एक तरफ जहां ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट करने की बात करता है कश्मीर में, दूसरी तरफ पाकिस्तान ने चाइना के जो शिंजियांग प्रोविंस में जो उइगुर मुस्लिम्स हैं जिनके ऊपर, जिन पे जिनको कन्फाइनमेंट जोन्स में रखा जा रहा है, जिनको एक तरीके से कन्वर्ट करने की कोशिश की जा रही है, उनको उनके फ्रीडम से दूर रखा जा रहा है, उसको भी सपोर्ट किया है, जबकि वो मुस्लिम्स ही हैं। जबकि कश्मीरी मुस्लिम्स के लिए पाकिस्तान ओपन माउथली, मतलब ओपनली एक तरीके से कहता है कि वहाँ पर कश्मीरियों के साथ में बुरा हो रहा है। तो यहाँ पर पाकिस्तान का जो इंटरनेशनल रिलेशनशिप की पॉइंट देखी जाए तो वहाँ पर रिलीजन को एक साइड में रख दिया गया है और अपने खुद की जो शेयर्ड इंटरेस्ट है चाइना के साथ में, जिसमें मेन है इंडिया को कंटेन करना, उस पर ज़्यादा फोकस कर रहा है। यहाँ पर राइटर ये बोल रहे हैं कि हिपोक्रेसी जो है इंटरनेशनल रिलेशनशिप में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और हमेशा पार्ट रहा है। हिपोक्रेसी का मतलब कि आप कर तो कुछ और रहे हो और बातें कुछ और ही कर रहे हो, तो ये इंटरनेशनल रिलेशनशिप में कंटिन्यू चलता रहता है। जैसे ये पाकिस्तान का केस आया कि कश्मीर के लोगों के लिए तो वो कर रहा है कि ह्यूमन राइट्स वायलेट हो रहे हैं, जबकि शिनजियांग में उइगुर जो मुस्लिम मुस्लिम ही हैं उनके लिए वो बात ही नहीं कर रहा है, सपोर्ट और कर रहा है चाइना को कि वो अच्छा काम कर रहा है। ठीक है, इंडिया को ध्यान रखने की ज़रूरत यह है कि अभी तक जो सेंट्रल रियलिटी है इनके रिलेशनशिप की, इसको हमने कहीं ना कहीं रिलेक्टेंटली या फिर हमने ध्यान ही नहीं दिया है। चाहे वो काराकोरम हाईवे का बनना हो जिसमें कश्मीर के थ्रू जा रही है, वो 1970 में बनाया गया, या फिर चाइना चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो भी कश्मीर पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से जा रहा है, या फिर पाकिस्तान को न्यूक्लियर और मिसाइल असिस्टेंस प्रोवाइड करना बीजिंग के द्वारा 1980s में, या फिर आज के टाइम पे कश्मीर के इशू पे इन दोनों का साथ में आना।
तो इन सारी चीज़ को देखो, और साथ में चाइना को जो एम्बिशियस टारगेट है इंडियन ओशन स्ट्रेटजी, उसमें भी पाकिस्तानी नेवल फोर्सेस का इंटीग्रेट करना चाइना के साथ में। तो ये चीज़ें अपन इग्नोर नहीं कर सकते कि पाकिस्तान और चाइना का रिलेशन कंटिन्यू बढ़ता जा रहा है और पहले से चलता आ रहा है। तो दिल्ली को इस चीज़ के लिए तैयार रहने की ज़रूरत है कि जो चाइना पाकिस्तान का जो जॉइंट सपोर्ट है उसका कहीं ना कहीं जो नॉर्थ ईस्ट में इंसर्जेंसी फिर से शुरू हो रही है, ठीक है, जो नागालैंड का जो ग्रेटर नागालिम की डिमांड करने वाले हैं उनकी तरफ, या कोई इंटरनल रीजनल या इंटरनेशनल जितनी भी वल्नरेबिलिटीज़ है वहाँ पर चाइना पाकिस्तान का कोएलिशन इंडिया को कहीं ना कहीं हार्म कर सकता है। तो इस चीज़ के लिए हमें तैयार रहने की ज़रूरत है और इन चैलेंजेस को रिकग्नाइज़ करते हुए नेसेसरी स्टेप्स लेने की ज़रूरत है जिससे कि आने वाले दिनों में हम कमज़ोर ना पड़ें। ठीक है, तो इस तरीके से आज का अपना Discussion यहीं ख़त्म होता है। Thank you.